प्रोफेनोफास पच्चास प्रच्छत इसी एक अंतरप्रवाहिवा असपर्स ये कीतना सक है आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी दवा के बारे में बताऊंगा मैं हूँ आपके साथ संजीव संकर्तिवारी स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रियेटिव साइस में प्रोफिनोफास आर्गिनोफास पटवरारी का एक निउरो टॉक्सिक कीट ना सक है जो कीटों को निउरान यानि की उनके तंत्र का तंत्र दौरा मारने का काम करता है प्रोफेनोफास जिस भी पत्ती पर पड़ा होता है अगर उस पर आकर कोई कीट बैठता है, रेंगता है या उसे खाता है तो तुरंत लखवा गरस्त हो जाता है और 2-3 घंटे में उसकी मृत्यू हो जाती है प्रोफेनोफास की एक बहुत बड़ी खास्यत है कि ये पत्ती के रंध द्वारा रिस्ट करके बहुत जल्द ही निचली सताह पर पहुँच जाती है जिससे छिपे हुए पीट भी मर जाते हैं प्रोफेनोफास का प्रियोग फसल में लगी सुन्डी, तेला, माहू, चुर्दा, सफेद मक्की, सेमील उपर गीरदर बिटिल को नियंतित करने के लिए किया जाता है कमपनियों के अनुसार इसे सिर्फ चाय, कपास और सोया बीन के फसल में प्रियोग करना होता है लेकिन जिस भी फसल में उपरोक्त बताएगे कीट दिखाई देते हैं, उनमें आप इसका प्रियोग कर सकते हैं, ऐसा कुछ कमपनियों का सुझाओ भी मिलता है बात करें प्रियोग के मात्रा की तो जिस भसल में सुंडी लगी हुई है, उसमें आपको 300-400 ml प्रति एकर, 200-400 लीटर पानी के भूल में छिर्खाव कारे करने की जरूरत होती है वहीं जिस फसल में उपरोक्त बताए गए अन्निकित लगे हुए हैं, उनमें आपको 400 ml प्रति एकर की हिसाब से 300 लीटर पानी के भूल में छिर्खाव कारे करने की जरूरत होती है साक सबजी की फसल में आपको 200-200 ml प्रति एकर की हिसाब से प्रियोग करने की जरूरत होती है चिर्खाव कारे ऐसे मशीन से करने की जरूरत है जिसमें हालो को नाजिल लगी हुई हो बात करें अगर इसके टॉक्सिस सीटी लेबल की तो ये एलो लेबल की दवा है वहीं इसका बेटिंग पीडियट सोया बीन के लिए 40 दिन है बाकी अन्य फसलों के लिए 10 से 15 दिन का है और जरूरत पढ़ने पर 15 दिन पर आप दोबारा शिर्काव कर सकते हैं अब हम बात करते हैं इसके मार्केटिंग नाम वा निर्माता कंपनियों की तो सजंटा से क्यूरा क्राम, इंडो सिल्क राप साइन्स से प्रोफेन, एग्री इंडिया से एग्री प्रोफेन, जे यू से प्रोफेन, रामसरी केमिकल से प्रोफेसर, पैरा मांट से प्रोटेक्शन, सुष्टन से प्रोमिक्स और ग्रोविल से ग्रोफेक्स इसके अत्रिक्ट भी आपको मार्केट में बहुत सारे नाम मिल जाएंगे जिसका प्रियोग आप कर सकते हैं आज की इसी जानकारी के साथ मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ तब तक के लिए जय हिंद शांता हूँ